हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका DMarketing Wall में। मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज का टॉपिक है best and cheapest web hosting. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको एक बहुत ही कमाल का वेब होस्टिंग बताने जा रहा हूं और साथ में ये बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में भी अवेलेबल है, ठीक है। और इसके अलावा मैं आपको एक डिस्काउंट लिंक भी दूंगा जो कि आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जिसके थ्रू जाके डायरेक्टली परचेस करने से आपको मिलेगा 80% का डिस्काउंट। और आज आप जिस भी प्राइस में परचेस करोगे उसी प्राइस में आपका एक साल बाद, दो साल बाद या चार साल बाद उसी प्राइस में आपका रिन्यूअल भी हो जाएगा, ठीक है गाइस। तो लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, आप डायरेक्टली जाके परचेस कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करें, आप जल्दी चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियोस की भी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो अब हम आ गए हमारे लैपटॉप स्क्रीन में और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक डिस्काउंट लिंक भी मिलेगा जिसके बारे में हमने बात की थी। तो इस डिस्काउंट लिंक के थ्रू आपको तीन फायदे होंगे। एक तो आपको जो है यहाँ पर 80% का डिस्काउंट मिलेगा। दूसरी चीज कि आप जब भी रिन्यू कराओगे तब आप आज जिस प्राइस में भी होस्टिंग लेते हो उसी प्राइस में आपका रिन्यूअल हो जाएगा। और तीसरी बात, आपको प्लस थ्री मंथ्स की एक्स्ट्रा होस्टिंग भी मिलेगी अपने प्लान के साथ। यानी कि अगर आप लेते हो चार साल का प्लान, यानी कि अड़तालीस महीने होते हैं, तो अड़तालीस प्लस थ्री मंथ्स का और आपको होस्टिंग मिल जाएगा, ठीक है। तो चलो ये तीन फायदा आपको हमारे लिंक के थ्रू मिलेगा और लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलो अब बात करते हैं हमारा जो मेन टॉपिक है best and cheapest web hosting की। गाइस अब आपको जवाब तो मिल ही गया होगा, होस्टिंगर है, ठीक है। तो अब यहां पर जो जरूरी चीज है उनके बारे में हम जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं। एक तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि होस्टिंगर जो है, मतलब आप यूं कह सकते हो सबसे बड़ा जो बेस्ट सेलर है इस फील्ड में, मतलब अगर हम बात करें वेब होस्टिंग के इस मार्केट में, तो ये बेस्ट सेलर है। इससे ज्यादा सेल्स किसी भी और होस्टिंग कंपनीज की नहीं होती है। अब इसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि ये इंडिया में भी एक कंप्लीट हिट है, क्योंकि यहां पर इसकी जो प्राइस है बहुत ही कम है, ठीक है। एक दुनिया की सबसे ज्यादा सेल्स करने वाली कंपनी आपको अगर इस प्राइस रेंज में होस्टिंग दे रही है तो ये बहुत ही बड़ी बात है। और पहले होस्टिंगर से बाहर हुआ करता था, आज के डेट में इंडिया में भी है और इंडिया में इनका जो है अपना सर्वर भी है। बहुत सारी कंपनीज जो है वो सेल्स तो कर रही है इंडिया में, लेकिन उनका सर्वर जो है इंडिया में नहीं होता है। लेकिन होस्टिंगर की बात करें तो इंडिया में इनका सर्वर है जो कि रहेगा मुंबई में। आगे सारी डिटेल बताऊंगा मैं आपको, ठीक है, वो अलग बात है। और ऊपर से यहाँ पर शेयर्ड होस्टिंग के प्राइस पे आपको वर्डप्रेस होस्टिंग मिल जाएगा, यानी कि वर्डप्रेस होस्टिंग का सारा पावर आपको बहुत ही कम प्राइस में मिलने वाला है, यानी कि शेयर्ड होस्टिंग के प्राइस पे, ठीक है। तो हम आज इस वीडियो में मेनली अगर हम डेफिनेटली हम यहाँ पे बात best and cheapest web hosting की कर रहे हैं, लेकिन अब जहां पर आपको जो सिंपल वेब होस्टिंग जिसे हम शेयर्ड होस्टिंग कहते हैं, अगर उस प्राइस पे अगर आपको वर्डप्रेस होस्टिंग मिल रहा है अगर किसी कंपनी में, तो हम डेफिनेटली वर्डप्रेस होस्टिंग लेंगे, क्योंकि बहुत ज्यादा पावरफुल होता है वर्डप्रेस होस्टिंग, ठीक है। तो अभी यहां पर आपको एडिशनल कुछ भी नहीं देना पड़ रहा है, तो हम वर्डप्रेस होस्टिंग की बात करेंगे इस वीडियो में आगे। लेकिन सबसे पहले हम बात करते हैं होस्टिंगर का रिव्यू, क्योंकि बेस्ट क्यों है, सबसे पहले तो ये बात करना जरूरी है। देखो प्राइस सेकेंड फैक्टर होना चाहिए हमेशा। ऐसा नहीं कि आपको कहीं पर बहुत सस्ता मिल रहा है तो आपने वहां से होस्टिंग ले लिया, फिर आपको एक हफ्ते बाद पता चलेगा कि यार ये तो काम ही नहीं कर रहा है, ठीक है। तो फिर आप क्या करोगे, फिर आप आओगे होस्टिंगर जैसी कंपनी में, तो उससे बढ़िया तो यही है कि आप जो है सबसे पहले ही देख लो कि okay this Hostinger and this one of the best hosting company in the world. तो ये चीज आप अगर पहले ही समझ जाते हो तो आपके लिए कहीं ना कहीं ये चीज जो है काफी मैटर करता है, आपका पैसा बचाएगा। आप कहीं पर हजार रुपए दोगे एक साल के लिए, वो फिर आपको लगेगा कि ओके हजार रुपए में बहुत सस्ता पड़ रहा था, एक साल के ले लिया, और उसके बाद आप आओगे होस्टिंगर में, यहाँ पर आपको सिर्फ अठारह सौ रुपए लग रहे थे। आप आठ सौ रुपए के चक्कर में आपने वहां से खराब होस्टिंग ले ली और उसके बाद यहाँ पर आओगे उसको छोड़ के तो हजार प्लस अठारह सौ, दो हजार आठ सौ रुपए लग जाएंगे आपको। तो ये आपका नुकसान कर दो। सबसे अच्छी चीज अगर सबसे पहले ही ले लेते हो तो आपका पैसा वहां ज्यादा बचता है, ठीक है। तो चलो अब रिव्यू की बात कर लेते हैं कि बेस्ट क्यों है। अगर आप यहाँ पर देखोगे ट्रस्ट पायलट पे तो इसका रिव्यू है 4.6 आउट ऑफ 5, गूगल पे 4.8 आउट ऑफ 5, होस्ट एडवाइस पे 4.6 आउट ऑफ 5 और डब्ल्यू बी से 4.7 आउट ऑफ 5। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो रिव्यूज बहुत ही कमाल के हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज तो क्लियर होती है कि आपको ज्यादा कुछ देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सभी जगहों पर अगर इनका रिव्यू 4.5 से ऊपर है तो ये तो क्लियर है कि अच्छी खासी होस्टिंग कंपनी है। अब कभी-कभी कोई कोई होस्टिंग कंपनीज में अगर आप देखते हो तो कहीं पर 4 का रिव्यू होगा, कहीं पे 3 का होगा, कहीं पे 2 का होगा, कहीं 5 का होगा। तो ये जो चीज होती है ना, ये हमें बहुत ज्यादा कंफ्यूज कर देती है किस चीज को माने। यहाँ पर तो चारों में एक जैसा है। तो ऐसे केस में आपको हमेशा होस्ट एडवाइस पे चेक करना चाहिए कि होस्ट एडवाइस में क्या, अगर उन्होंने साइट पे नहीं दिया है होस्ट एडवाइस का किसी भी कंपनी ने, तो आप होस्ट एडवाइस की वेबसाइट पे जा सकते हो। जैसे कि अभी मैं आपको दिखाऊंगा आपको होस्ट एडवाइस डॉट कॉम, ठीक है। यहाँ पर हम यूट्यूब भी ओपन करते हैं, मुझे आपको एक इन्फॉर्मेशन देनी है। तो यहाँ पर हम एक बार होस्टिंगर टाइप कर लेते हैं और होस्टिंगर पर अगर हम इसका रिव्यू देखें यहाँ पे होस्ट, होस्ट एडवाइस पे, तो आप देख सकते हो यहाँ पे 4.6 है। तो आप इस तरीके से भी जो है रिव्यू चेक कर सकते हो। होस्ट एडवाइस पे चेक करने के लिए मैं इसलिए बोलता हूँ क्योंकि होस्ट एडवाइस पे एक बंदा एक से ज्यादा रिव्यू नहीं डाल सकता, चाहे वो अच्छा डाले या खराब डाले, ठीक है। तो कोई जानबूझ के ना तो इसको अच्छा कर सकता है ना ही इसको खराब बना सकता है। तो ये होस्ट एडवाइस की खास बात है। और यहाँ पर सिर्फ होस्टिंग कंपनीज के ही रिव्यूज डाले जाते हैं। तो ये एक एक एडिशनल बात रहती है कि यहाँ पर जो है एकदम फिल्टर्ड रिव्यूज आते हैं गाइस, बहुत ही बढ़िया चीज रहती है। अगर कोई कंपनी खराब होगी तो यहाँ पर प्रॉपरली दिखाया जाएगा कि वो खराब है, उसको अच्छा बना के नहीं दिखाया जाता। और अगर कोई कंपनी अच्छी है तो यहाँ पर कोई ऐसे खराब बना भी नहीं सकता है, है ना। तो ये एक बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप जेन्युइन रिव्यूज देख सकते हो, ठीक है। मैं हमेशा ऐसे, अगर मुझे कभी कोई कंपनी का पता नहीं होता, एकदम कोई नई कंपनी होती है, मेरे को लगता है अच्छा ये कंपनी अच्छी है कि नहीं है, तो मैं फर्स्ट डे सबसे पहले चेक करता हूँ कि इनके क्या रिव्यूज है। उसके बाद अपना खुद का केस स्टडी तो बनता है, लेकिन खुद का केस स्टडी बनते बनते अच्छा खासा प्रॉपर केस स्टडी बनते बनते 2-3 साल। अगर कोई बोलता है कि 6 महीने यूज करके उन्होंने अपना रिव्यू दे दे तो गाइस ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। कम से कम 2-3 साल यूज करने के बाद पता चलता है। ऐसे बहुत सारी हम अभी 20-25 होस्टिंग कंपनीज पर एक साथ काम कर रहे हैं ताकि समझ में आए कि कौन सी होस्टिंग कंपनी अच्छी है। हमारे इस लिस्ट में बहुत सारी होस्टिंग कंपनीज है, ठीक है, लेकिन उनका रिव्यूज जो आने में अगले साल होते होते आपको उन सारी होस्टिंग कंपनीज के रिव्यू धीरे धीरे हमारे चैनल पर अपलोड होने शुरू हो जाएंगे, ठीक है। अभी फिलहाल के लिए जो अच्छी होस्टिंग कंपनीज है वो हम आपको सजेस्ट कर रहे हैं। हो सकता है आने वाले टाइम में अगर हमारे केस स्टडीज में सारी चीजें सही बैठी तो आपको इससे भी सस्ते होस्टिंग कंपनीज जो है मिल सकते हैं, लेकिन उसमें एक डेढ़ साल का जो है आपको वेट करना पड़ सकता है, ठीक है। और मैं तो कहता हूं कि लाइफ में कभी भी वेट नहीं करना चाहिए, क्योंकि इतना में आपका कंपटीशन बढ़ जाता है, तो इसीलिए आज की डेट में जो बेस्ट है वो आपको ले लेना चाहिए। अभी चलो जल्दी से हम इनका सर्वर लोकेशन देख लेते हैं। यहाँ पर अगर आप देखो तो Vilnius, Singapore, Amsterdam, Dallas, Sao Paulo, London, Mumbai, Paris और जकार्ता, इन जगहों पर इनका सर्वर है। इंडिया में अगर बात करें तो मुंबई में इनका सर्वर है। एग्जैक्ट सिटी यहाँ पर बता देता है, लेकिन साइट पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो कंट्रीज बताए हुए हैं, US, UK, France, India, Singapore, Brazil, Lithuania और नेदरलैंड्स। तो इन इन कंट्रीज में कौन कौन सिटीज है वो आपको इतना डिटेल में यहाँ पर मिल जाता है, ठीक है। तो चलो ये हो गई बात अभी सर्वर्स की। अब होस्टिंगर में एक और खास बात है, बहुत ही खास बात है, कोई भी कंपनी प्रोवाइड नहीं करवाती है सर्विस, कि अगर आप जो है एक सर्वर ले लेते हो, फॉर एग्जाम्पल जब होस्टिंग लेते हो तो आपसे पूछा जाता है कि आपको कौन सर्वर चाहिए। आपने मान लो कि ले लिया नेदरलैंड्स, ठीक है, आपने ले लिया नेदरलैंड्स। अब आपको एक महीने बाद ऐसा लग रहा है कि नहीं यार मुझे नेदरलैंड्स नहीं चाहिए, मुझे यूके चाहिए, ठीक है, तो आप यूके ले सकते हो, आप चेंज कर सकते हो अपना सर्वर, वो भी खुद से, आपको कंपनी को कुछ बोलने की जरूरत नहीं है। आपको इनका जो डैशबोर्ड रहता है, मतलब जो एच पैनल बोलते हैं हम, एच पैनल जो आपको मिलता है, कुछ नहीं करना होता है, ये लॉगिन पे क्लिक करो, आपको जो आईडी पासवर्ड मिलता है उससे आप होस्टिंग करके पैनल में लॉगिन हो जाओगे। मिलता क्या, आप खुद ही बनाते हो, तो उसके अंदर आपको लॉगिन कर देना। लॉगिन करने के बाद सर्वर का एक एरिया होता है, मतलब आपका होस्टिंग प्लान का जो एरिया होता है, तो प्लान्स के अंदर जाके वहां पर आपको जो है नेदरलैंड्स लिखा हुआ मिलेगा, उसको चेंज करके आप यूके कर सकते हो, ठीक है। बहुत ही सिंपल स्टेप है। तो मैंने शायद पिछले वीडियो में बताया भी है कि ऐसे कैसे करता है इसको, तो आप पिछला वाला वीडियो देख सकते हो, तो उसके अंदर बताया हुआ है, ठीक है। या फिर कोई भी रिव्यू वाला जो वीडियो हमारे चैनल पे होस्टिंग रिव्यू करके जो वीडियो है उसके अंदर हमने रिव्यू किया हुआ है, तो रिव्यू के अंदर सारी चीजें प्रॉपरली बताते हैं हम, तो उसके अंदर आप देख सकते हो, ठीक है। अभी मैं पैनल नहीं दिखा रहा आपको इस वीडियो में, क्योंकि हमारा जो टॉपिक है वो ये सब चीजें नहीं है, इसको कवर करने की जरूरत नहीं है। हम प्राइस और इन चीजों पर ही इस पर इस वीडियो के अंदर डिपेंड करने वाले हैं, ठीक है। तो ये हो गई बात। अब अगर आपने कभी होस्टिंगर से होस्टिंग नहीं लिया है तो वो मैं आपको बताऊं how to buy WordPress hosting from Hostinger. आप इस कीवर्ड को सर्च कर सकते हो यूट्यूब पे, और ये चार महीने पहले हमने होस्टिंग लिया हुआ है, ठीक है, डेमो होस्टिंग लिया था ताकि आपको बता पाए, तो वो वाला वीडियो यहाँ पर है, तो आप इस वीडियो को चेक कर सकते हो। इसके अंदर मैंने आपको पूरा होस्टिंग परचेस किया, उसके अंदर जो फ्री डोमेन मिलता है वो फ्री डोमेन लेके दिखाया, ऐसे सर्टिफिकेट एक्टिवेट करके दिखाया, कैशे क्लियर करना, वर्डप्रेस इंस्टॉल करना, मतलब जो कुछ भी होता है उसके अंदर सारी चीजें इसके अंदर बताई है, ठीक है। तो ये वाला वीडियो भी आप देख सकते हो, इसके अंदर भी आपको सब कुछ पता चल जाएगा, ठीक है। चलो अब हम करते हैं मेन चीज जो कि है हमारा वर्डप्रेस होस्टिंग। क्योंकि मैंने आपको कहा था इस वीडियो के स्टार्टिंग में, क्योंकि वेब होस्टिंग और वर्डप्रेस होस्टिंग प्राइसिंग यहाँ पर सेम है, तो हम वर्डप्रेस होस्टिंग को प्रेफर करेंगे। तो वर्डप्रेस होस्टिंग में क्या प्लान, हालांकि प्राइसिंग प्लान सब कुछ बिल्कुल सेम है, बस ये है जो रिसोर्सेस होते हैं वो वर्डप्रेस होस्टिंग में शेयर्ड नहीं होते हैं, है ना। जैसे रैम हो गया, सीपीयू हो गया और एंट्री प्रोसेस वगैरह हो गए, तो वो वर्डप्रेस होस्टिंग के केस में शेयर्ड नहीं होते, इसलिए इनकी परफॉर्मेंस बहुत ज्यादा अच्छी होती है, ठीक है। चलो अभी यहाँ पर आपके पास दो ही प्लान है, प्रीमियम है और बिजनेस है। ये क्लाउड होस्टिंग का प्लान है, ये आपको अभी देखने की जरूरत नहीं है। अठारह महीने बाद आपको अगर आपकी वेबसाइट बहुत ज्यादा परफॉर्म करने लग जाए, लेकिन लोगों का क्या रहता है कि अठारह महीने बाद उनकी वेबसाइट का जो परफॉर्मेंस है पांच गुना बढ़ जाता है, ठीक है। तो आप जितना अच्छा काम करोगे आपका पांच गुना उतना ही ज्यादा होगा, क्योंकि मैं बताता हूँ, जैसे कि मान लो कि अठारह महीने तक आपके वेबसाइट पर डेली अगर सौ व्यू आते हैं, ठीक है, तो अठारह महीने बाद आपके वेबसाइट पर डेली पांच सौ व्यू आएंगे। अगर मान लो आपने अच्छा काम किया है और अठारह महीने तक आपके वेबसाइट पे अगर हर रोज हजार व्यू आते हैं, तो अठारह महीने बाद आपके वेबसाइट पर पांच हजार व्यू आएंगे। ये जो चीज होती है ना, ये अठारह महीने का जो कॉन्सेप्ट है, या तभी समझोगे जब आप इसे एक्सपीरियंस करोगे, क्योंकि क्या रहता है कि कॉर्पोरेट वर्ल्ड में बोला जाता है अगर आप ऑनलाइन कुछ भी काम कर रहे हो तो आपको कम से कम अठारह महीने तक कंसिस्टेंसी रखनी है। अगर अठारह महीने तक कंसिस्टेंसी रखते हो आपका रिजल्ट जो है फाइव टाइम्स ज्यादा होता है, ठीक है। ये आप में से कोई भी जो कॉर्पोरेट वर्ल्ड में काम करते होंगे आपको ये बात जरूर पता होगी, ठीक है। तो चलो अभी ये हो गई बात। अब चलो प्राइसिंग में थोड़ा सा डिटेल में घुसते हैं। प्रीमियम और बिजनेस दो प्लान है हमारे पास यहाँ पे, ठीक है। दोनों ही प्लान बहुत ही कमाल के हैं। मैं कहूंगा कि इन दोनों ही प्लान्स में किसी तरह की मतलब कोई कमी नहीं है। हाँ, डेफिनेटली बिजनेस प्लान अच्छा है, लेकिन इस प्रीमियम प्लान में कोई कमी नहीं है। एक होस्टिंग कंपनी को जो जो चीजें देनी चाहिए वो सब कुछ आपको प्रीमियम प्लान में मिलता है। सौ वेबसाइट होस्ट कर सकते हो, ठीक है। सौ वेबसाइट भले ही आपको करना हो नहीं करना हो, आप दूसरा वेबसाइट तो होस्ट कर सकते हो। तो मतलब एक वेबसाइट वाला प्लान होता है तो मजा नहीं आता, क्योंकि ज्यादातर लोगों को दो वेबसाइट की तो जरूरत पड़ती ही पड़ती है। तो ये सफिशिएंट है। स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस जो आपको हर जगह मिलता है वो आपको यहाँ भी मिलेगा। हंड्रेड जीबी का एसएसडी स्टोरेज, एसएसडी स्टोरेज है और सौ जीबी मिलता है, मोर देन इनफ है, ठीक है। वीकली बैकअप्स मिल रहे हैं, weekly backup more than enough है। अगर आपको डेली बैकअप चाहिए तो आप खुद से ले लो, शेड्यूल कर सकते हो, बहुत सारे ऑप्शंस है, ठीक है। फ्री ईमेल मिल जाता है, मिलना ही चाहिए। अनलिमिटेड एसएसएल है, मिलना ही चाहिए। अनलिमिटेड बैंडविड्थ है, मैं नहीं बोलूंगा कि मिलना ही चाहिए, लेकिन मिल रहा है सबसे सस्ते वाले प्लान में, तो बहुत बड़ी बात है। फ्री डोमेन मिलना चाहिए और है। सीडीएन देखो कंपलसरी नहीं है कि कोई होस्टिंग कंपनी दे, ठीक है, लेकिन अगर कोई होस्टिंग कंपनी देती है तो वो होस्टिंग कंपनी अच्छी है, ठीक है। अच्छी नहीं कहूंगा, ज्यादा अच्छी है, ठीक है। यहां पर इस प्लान में आपको फ्री डोमेन, फ्री सीडीएन मिल जाता है। सीडीएन से क्या होता है कि आपकी वेबसाइट की स्पीड पच्चीस गुना बढ़ जाती है। इस पे हम बाद में बात करेंगे थोड़ा डिटेल में। बाकी अगर आप देखोगे वूकॉमर्स पे क्रॉस लगाया हुआ है, अब कंफ्यूज मत होना, ये इस चीज से बिल्कुल ज्यादातर लोग कंफ्यूज होते हैं। मेरे पास बहुत कमेंट्स आए हुए हैं इस वूकॉमर्स को लेकर, सिर्फ मेनली इस वूकॉमर्स को लेकर मेरे पास कमेंट्स बहुत आए हुए हैं। लोगों को लगता है कि आप वूकॉमर्स वेबसाइट बना नहीं सकते। गाइस ऐसा नहीं है। आप वूकॉमर्स वेबसाइट दुनिया की किसी भी होस्टिंग कंपनी से होस्टिंग लेकर कोई भी सस्ते सस्ता प्लान लेकर बना सकते हो।
आप बना सकते हो। यहां पर आप बना भी सकते हो और अच्छा खासा बिजनेस कर भी सकते हो, ठीक है। वू कॉमर्स में यहां पर सिर्फ ये बोला है कि मैनेज्ड वू कॉमर्स जो है आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा, not recommended, limited support, suitable for small stores selling up to ten products. ये दस प्रोडक्ट्स तक का जो है ये बोल रहे हैं, अगर आपके पास दस प्रोडक्ट है तो वू कॉमर्स ठीक है। गाइस ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, कंपनी यहां पर ऐसा बोल रही है क्योंकि कंपनीज के बहुत सारे टारगेट्स होते हैं। कंपनी को ये वाला प्लान बेचना हो ऐसा हो सकता है, कंपनी को ये वाला प्लान बेचना हो ऐसा हो सकता है। मैं आपको रियलिटी बताऊं, इस प्लान में तो क्या, इससे भी सस्ते प्लान में मैंने दो हज़ार प्रोडक्ट जो है अपलोड किया है। कॉन्फ़िगरेशन इतनी भी नहीं थी, सिर्फ दो जीबी स्टोरेज मिल रहा था। दो जीबी स्टोरेज में मैंने दो हज़ार प्रोडक्ट्स का रन कर चुका हूं। वेबसाइट फास्ट ओपन होता है, सब कुछ कमाल कमाल का होता है। हमने ट्राई किया, हमारे पास केस स्टडीज है, अभी भी लाइव हमारे क्लाइंट्स के बहुत सारे ई कॉमर्स वेबसाइट जो है इसमें होस्ट हो रहे हैं। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ई कॉमर्स वेबसाइट है, सौ वेबसाइट होस्ट कर सकते हैं ना। तो सौ वेबसाइट में से आप ही मान के चलो पांच वेबसाइट जो है हमने एक क्लाइंट के ई कॉमर्स की बनाए अलग अलग डोमेन लेकर, ठीक है। प्रोडक्ट सब में सेम है लेकिन अलग अलग डोमेन लेकर हमने दस हजार से ऊपर प्रोडक्ट अपलोड किया। यहाँ पर तो खाली दस प्रोडक्ट बोलते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, कोई इश्यू नहीं है। आप आराम से करो, आप करके देखो, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको, मेरी गारंटी है, ठीक है। अभी स्टेजिंग टूल नहीं मिलेगा, ऑब्जेक्ट कैश नहीं मिलेगा, ऑन डिमांड बैकअप नहीं मिलेगा, वर्डप्रेस एआई टूल नहीं मिलेगा, ये चार चीजें आपको नहीं मिलेंगी, ये बात तो क्लियर है। अब ये चारों चीजें आपको यहाँ मिलेगी। स्टेजिंग टूल क्या करता है, आपके वेबसाइट को कभी भी अंडर मेंटेनेंस मोड में आपको नहीं डालना पड़ेगा अगर आपके पास स्टेजिंग टूल है तो। अंडर मेंटेनेंस मोड में आप हम तब डालते हैं हमारा डिजाइन चेंज करना होता है। जब डिजाइन चेंज करते हैं तब तक हमारी वेबसाइट बंद रहेगी। अगर अंडर मेंटेनेंस मोड में डालोगे तो, तो हमारा बिजनेस बंद रहेगा एक तरह से, यानी कि हमारी कमाई नहीं होगी उस टाइम पे, ठीक है। ये एक बड़ी प्रॉब्लम है। अगर स्टेजिंग टूल है तो आप अपने वेबसाइट की कॉपी बना सकते हो स्टेजिंग टूल में, ओरिजिनल कॉपी जो है चलती रहेगी, आपका बिजनेस चलता रहेगा, पैसे आते रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं। दूसरी जो डुप्लीकेट कॉपी है उस पर आप अपना डिजाइन बना सकते हो और जब डिजाइन कंप्लीट हो जाए तो ओरिजिनल वाले के साथ रिप्लेस कर लो, तो सिंपल, ठीक है। तो ये चीज अच्छी है। ऑब्जेक्ट कैश आपके वेबसाइट की स्पीड को थोड़ा सा और इंप्रूव करता है, ठीक है, बहुत बड़ा अंतर तो नहीं लाता है, थोड़ा और इंप्रूव करता है। ऑन डिमांड बैकअप होना नहीं होना एक ही जैसी बात है, तो इसको ज्यादा ध्यान देने के लिए वर्डप्रेस एआई टूल्स उन लोगों के लिए बहुत जरूरी है जो कि अपने बिजनेस वेबसाइट पे ब्लॉग बनाते हो या फिर अपना ब्लॉग ही उनका मेन काम हो, ठीक है। बहुत हेल्प करता है एआई टूल जो है ना, बहुत हेल्प करता है आपको टाइटल लिखने में, डिस्क्रिप्शन लिखने में, मेटा डिस्क्रिप्शन लिखने में, कंटेंट लिखने में, ठीक है, और टैग्स वगैरह ढूंढने में, हैशटैग निकालने में, ये सब चीजों में ये बहुत ज्यादा हेल्प करता है। तो हाँ डेफिनेटली अगर वर्डप्रेस एआई टूल्स है, अगर कोई होस्टिंग कंपनी देती है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। लेकिन मैं ये नहीं कहूंगा कि होस्टिंग कंपनी को ये देना ही होता है। हाँ, स्टेजिंग टूल जरूर देना चाहिए, ये मैं बोलूंगा। मैं कहता हूं कि इस प्लान में भी स्टेजिंग टूल तो होना ही चाहिए था, ठीक है। अगर नहीं है तो बस ये इस पूरे प्लान में अगर कोई चीज की मुझे कमी लगती है तो बस इस प्लान में स्टेजिंग टूल मिलना चाहिए, क्योंकि हम बात कर रहे हैं वर्डप्रेस होस्टिंग की और वर्डप्रेस होस्टिंग में स्टेजिंग टूल मिलना चाहिए। बस वो एक कमी मुझे इस प्रीमियम प्लान में दिखती है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है। अगर इस प्लान की बात करें अब बिजनेस प्लान की, डेफिनेटली 110 120 रुपए महंगा ही है, लेकिन यहाँ पर आपको 200 जीबी का एनवीएमई एसएसडी स्टोरेज मिलता है। हालांकि 200 जीबी की भी जरूरत नहीं, लेकिन एनवीएमई एसएसडी स्टोरेज मिलता है जो कि एसएसडी स्टोरेज से ज्यादा फास्ट है। परफॉर्मेंस की बात करें 5 गुना ज्यादा है और फ्री सीडीएन और मिलता है, इससे भी 25 गुना और बढ़िया परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो सीडीएन गेम चेंजर है यहाँ पर गाइस, लिटरली मैं बताऊंगा यहाँ पर सीडीएन गेम चेंजर है, ठीक है। हमारी केस स्टडी है जिसके अंदर जिन लोगों ने बिजनेस प्लान लिया उनकी वेबसाइट की स्पीड जो है बहुत ज्यादा इंप्रूव हुई है और उनके वेबसाइट का जो ट्रैफिक है वो 11 गुना तक बढ़ा है। हालांकि एक क्लाइंट के साथ हुआ है ये चीज, बाकी सारे क्लाइंट के साथ इस प्लान को लेने से 5 गुना 7 गुना तक उनके वेबसाइट की स्पीड बढ़ी है। मतलब स्पीड क्या, ट्रैफिक बढ़ा है, ठीक है। एक क्लाइंट के साथ 11 गुना बढ़ गया। देखो अब सबका केस अलग होता है, लेकिन ये चीज तो मैंने देखा है कॉमन, किसी ने भी किसी दूसरे होस्टिंग से शिफ्ट कर कर अगर इस प्लान को लिया है तो उनका जो ट्रैफिक है वो 5 गुना सबका बढ़ा है। ये बहुत ही मतलब एक कमाल की चीज देखने को मिली, किसी का 7 गुना बढ़ा, किसी का 9 गुना बढ़ा, किसी का 11 गुना बढ़ा, 11 गुना मैक्सिमम है, ठीक है। तो वो चीज हमने देखा, अभी तो हम देख रहे हैं 11 गुना को, अभी 3 महीने से 11 गुना ट्रैफिक पे चल रहा है। अभी आगे जाकर और क्या होता है देखना पड़ेगा। अगर ऐसा कुछ इंप्रूवमेंट लगा तो क्लाउड स्टार्टअप पे भी मूव कर सकते हैं। उसके बाद क्या रहेगा वो मैं आपको आगे बताऊंगा, आगे हमारे वीडियो जब आएंगे तो उसके अंदर ये चीजें कवर होंगी, ठीक है। तो चलिए अभी ये चीज यहां तक हो गई है। तो अभी हम बात कर लेते हैं मेनली जो हमने ये सब चीजों के बारे में तो हम यहाँ पे बात करें तो कौन सा प्लान आपको लेना चाहिए। गाइस अगर आपको लगता है कि आप कोई सीरियस बिजनेस करने वाले हो, ठीक है, तो उस केस में आपके लिए ये वाला प्लान लेना कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आप कहीं भी जाके कोई दुकान लेते हो, ठीक है, अगर दुकान खरीदते हो तो आपको लाखों का इन्वेस्टमेंट है, और अगर आप दुकान किराए पे लेते हो तो महीने के कम से कम 30,000 से लेके 40,000 50,000 रुपए का आपको किराया देना पड़ता है बिजनेस का। तो यहाँ तो आप 4 साल के लिए लगभग 12,000 रुपए देने वाले हो, ठीक है, जो कि कुछ भी नहीं है उस हिसाब से देखा जाए तो। तो आपको हमेशा परफॉर्मेंस को सबसे पहले रखना पड़ेगा, प्राइसिंग को बाद में। तो अगर आपको लगता है कि आपको सीरियस बिजनेस करने वाले हो तो गाइस ये वाला प्लान ले लो। अगर आपको लगता है कि आप कुछ ट्राई करने वाले हो, आप कुछ घर बैठे हो, आपको लगता है कि ओके आ, मैं अपने जॉब के साथ या फिर अपने पढ़ाई के साथ कुछ करूंगा, ठीक है, तो उस केस में आप 149 वाले प्लान को शुरू कर सकते हो। क्योंकि मैं समझता हूं कि जब मैं भी स्टूडेंट था तो मेरे पास भी इतने ज्यादा फंड्स नहीं थे कि मैं बारह हजार रुपये एक साल डाल दूं, 4 साल का होस्टिंग ले लूं, बारह हजार रुपये एक साल डाल दूं, मेरे पास भी उस टाइम नहीं था, ठीक है। तो हाँ, मैं इस बात को समझ सकता हूँ और मैं मुझे पता भी नहीं है कि अगर मुझे पता भी नहीं है कि मैं कुछ कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा इसके साथ, तो वहां पर भी बारह हजार रुपये इन्वेस्ट करने की जरूरत मतलब नहीं है। यहाँ पर आप कुछ लगभग चार हजार रुपये, पांच हजार रुपये, लगभग पता नहीं शायद सात हजार रुपये के आसपास अगर आप देते हो तो 4 साल का आपको यहाँ पे होस्टिंग मिल जाती है प्रीमियम के केस में। तो आप इसके साथ भी शुरू कर सकते हो। अगर आप एक स्टूडेंट हैं, लेकिन आपने स्टूडेंट नहीं हो, मतलब अगर आप स्कूल स्टूडेंट नहीं हो, कॉलेज स्टूडेंट नहीं हो, आप सीरियस वर्ल्ड में उतर चुके हो, मतलब कॉलेज तक तो सब कुछ मजाक होता है, कॉलेज के बाद जब आप रियल वर्ल्ड में आते हो तब आपको सिर्फ सीरियस काम करने होते हैं। जब आप सीरियस काम ही कर रहे हो तो फिर देखो, फिर पैसा मत देखो, फिर आपने सीरियसली उस चीज को करो ताकि आपको जल्दी से जल्दी सक्सेस मिले, ठीक है। तो आप ये वाला प्लान ले सकते हो। और देखो, अभी कभी मैं बोलूंगा कि अगर आप होस्टिंग प्लान लेते हो तो किसी भी कंपनी से ले रहे हो, उनका जो मैक्सिमम प्लान जो है ना, मतलब मैक्सिमम मतलब मैक्सिमम टाइम ड्यूरेशन, कोई किसी का तीन साल का मैक्सिमम रहता है, कोई चार साल का देता है, कोई पांच साल का देता है। तो जिनका मैक्सिमम है, जैसे होस्टिंगर के केस में चार साल मैक्सिमम, आप चार साल से ऊपर का नहीं ले सकते हैं एक साथ, ठीक है, तो चार साल का ले लो, ये है उसका सीधा सीधा कॉन्सेप्ट ये रहता है, ठीक है। बहुत सारी बहुत सी कंपनियां ऐसी है जो तीन साल का मैक्सिमम देती है, बहुत रेयरली कुछ कंपनियां हैं जो चार साल या पांच साल करती है, ठीक है। होस्टिंगर के केस में चार साल आपको मिलता है, तीन साल का नहीं मिलता है ऑप्शन। फर्स्ट एक साल का ले सकते हो, दो साल का ले सकते हो, या फिर आप चार साल का ले सकते हो, ठीक है। तो चार साल बेस्ट है। तो ओके, तो सारी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। और अब अगर आप बिजनेस प्लान लो, पहले प्रीमियम प्लान लो, आपके लिए ये वाला वीडियो है। इस प्लान मैंने बिजनेस प्लान लेकर दिखाया है, तो आपको सेम स्टेप्स करने हैं प्रीमियम प्लान के लिए भी, कोई डिफरेंस नहीं है दोनों में, ठीक है। हाँ, एक दो फीचर्स है, जैसे कि सीडीएन आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा देखने को मिलेगा, ठीक है, ऑब्जेक्ट कैशे आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा देखने को मिलेगा, तो ये सब चीजें आपको बिजनेस प्लान मिलेगी। तो वो सब कुछ मैंने इस वीडियो में कवर किया है, तो वो सब चीजें आप देख सकते हो और फॉलो करते हुए आप खरीद सकते हो। डिस्काउंट लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अब उसका फायदा आप उठा सकते हो, ठीक है गाइस। तो उम्मीद है कि आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। फिर भी आपको कोई भी डाउट हो तो आपसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा होगा। अब यहाँ पर दो और वीडियोस हैं जो कि वर्डप्रेस के ट्यूटोरियल्स रहने वाले हैं, तो आप उन वीडियोस को भी देख सकते हो, क्योंकि उनको देखने के बाद आप बहुत ज्यादा डिटेल में वर्डप्रेस सीख सकते हैं, ठीक है गाइस। और अगर आप ये वाला वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज वीडियो सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।